Namaskar Dosto, ये हमारा MIS interview का सीरीज़ 3 है। अगर आपने अभी तक पहला और दूसरा सीरीज़ नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, आप जाके वॉच कर सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, जब आप MIS के इंटरव्यू में बैठते हैं तो वहाँ आपसे जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो ईजी होते हैं, हार्ड नहीं होते हैं। आप उसका आंसर एट ए टाइम नहीं दे पाते, सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस के चलते, क्योंकि आपने उस ट्रिकी बेस क्वेश्चन पे प्रैक्टिस नहीं की थी। लेकिन जब आपको उसका आंसर पता चलता है तो आप अफसोस करते हैं, अरे ये तो आंसर मुझे आता था, मैं इसका जवाब दे सकता था। लेकिन आपने उस समय आपने उसका जवाब क्यों नहीं दे पाया? क्योंकि सिर्फ एक ही रीज़न है, क्योंकि आपने प्रैक्टिस नहीं कर पाई। 80% लोग फेल हो जाते हैं सिर्फ इसी रीज़न के चलते। बाकी जो 20% इंटरव्यू क्रैक कर लेते हैं उनके डेली रूटीन लाइफ में वो प्रैक्टिस जारी रहती है। तो इसीलिए मैंने ये सीरीज स्टार्ट किया ताकि आप मेरी वीडियो देखें और प्रैक्टिस करके अपने माइंड के क्रिएटिविटी को डेवलप करें कि इस टाइप से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ये सीरीज़ आपके लिए काफ़ी हेल्प करेगा इंटरव्यू को क्रैक करने में, क्योंकि हम इसमें डिटेल से बताते हैं, हर एक एक चीज़ आपको डिटेल से समझाते हैं ताकि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। तो आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, और अभी तक आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। तो आइए दोस्तों वीडियो को शुरू। मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रैक्टिस फाइल भी दे दी है, अगर आप उसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो डाउनलोड करके मेरे साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं, ताकि आपके कॉन्सेप्ट और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएंगे। चलिए आइए शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ आपका सीरियल नंबर है, ठीक है, यहाँ एम्प्लॉय नेम है और यहाँ प्रोडक्ट नेम है, ठीक है। अब यहाँ आप देख रहे हैं जैसे एम्प्लॉय नेम अमित है, राहुल है, श्याम है, मोहन है, अंकुर है, फिर यहाँ अमित रिपीट हुआ है, फिर राहुल है, श्याम है, इस तरह नेम दिए गए हैं। प्रोडक्ट नेम क्या है, लैपटॉप है, एसी है, डेस्कटॉप है, मशीन है, इस तरह एटसेट्रा दिए गए हैं। अब हमें जानना है किस एम्प्लॉय ने कितने प्रोडक्ट सेल किए हैं, लेकिन हमारा क्या क्राइटेरिया है, ध्यान से सुनिएगा कि जैसे मान लीजिए अमित यहाँ आ जाए और लैपटॉप हो जाए कॉमा एसी ऐसे आ जाए, यानी जो जो एम्प्लॉय प्रोडक्ट सेल किए हैं उनका एम्प्लॉय का नेम आ जाए और इस तरह प्रोडक्ट लिख के आ जाए, कॉमा करके या ऑब्लिक करके, जैसा भी आप करना चाहते हैं, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल क्या है, आप ध्यान से देखिए। दूसरा एग्जाम्पल ये है कि यहाँ आप देख रहे हैं अमित, राहुल, श्याम, यहाँ भी नाम दिए गए हैं। इन्होंने वर्ड की ट्रेनिंग ले ली, एक्सेल की ट्रेनिंग ले ली, पावर पॉइंट की ट्रेनिंग ले ली, तो इस तरह पूरे एटसेट्रा दिए गए हैं। जैसे इसमें हमें चाहिए कि स्टूडेंट का नाम आ जाए, जैसे अमित, और इसने कौन कौन सी ट्रेनिंग ले ली है, जैसे वर्ड कॉमा, और इसने ऐसे देखिए मैनुअली मैं देख रहा हूँ कहाँ है अमित एक्सेल, तो इस टाइप से आ जाए, ठीक है, इस टाइप से आ जाए, सारे एम्प्लॉय का नेम आ जाए और इस टाइप से उसकी ट्रेनिंग आ जाए, जो जिसने जिसने जो जो सी ट्रेनिंग ली है, ताकि हम उसे ईजिली आइडेंटिफाई करके और उसके आगे की ट्रेनिंग प्रोवाइड कर सकें, ठीक है। तो एक ये एग्जांपल है, इसलिए मैंने दो एग्जांपल आपके लिए लिए हैं ताकि आप दोनों की प्रैक्टिस कर सकें। दोनों की प्रैक्टिस फाइल मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाउनलोड कर दी है, ठीक है। तो इस सिचुएशन में आप क्या करेंगे, कौन सा फॉर्मूला करेंगे, अभी मैं जब आपको बताऊंगा तो आपको लगेगा अरे इजी था, ये तो मुझे आता था, तो आप उस समय नहीं कर पाएंगे इंटरव्यू के समय, क्योंकि आपने प्रैक्टिस नहीं की है। तो इस लेवल पे भी क्वेश्चन आते हैं। तो आइए इसको डिटेल से समझते हैं।
जैसे बहुत से लोगों के एक्सेल में ये फॉर्मूला नहीं होगा जो मैं बताने जा रहा हूँ, तो आप गूगल शीट ओपन कर सकते हैं। जैसे मेरे एक्सेल में ये फॉर्मूला नहीं है तो मैं आपको गूगल शीट में ओपन करके समझा रहा हूँ। अगर आपके एक्सेल में है तो अच्छी बात है, आप उसमें प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर नहीं है तो आप क्या करेंगे, जीमेल आईडी खोल लीजिएगा, ठीक है। जीमेल आईडी खोलने के बाद आप यहाँ पे जाएंगे और यहाँ आप ये डाउन ये कर लीजिएगा ड्राइव। ड्राइव पे जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरह ओपन खुल के आ जाएगा। उसके बाद आप यहाँ जाइएगा, यहाँ न्यू पे जाके गूगल शीट ओपन कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे न्यू पे गूगल शीट ओपन करेंगे तो इस टाइप से आपका खुल के आ जाएगा। यहाँ मैंने डेटा बना लिया, अब मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, ध्यान से देखिएगा, मैं एक यूनिक फार्मूला पहले यूज करूँगा, ठीक है। यूनिक मैंने लिया, रेंज मैं ले लूँगा इन सारे को यहाँ से यहाँ तक, ब्रैकेट बंद करूँगा और इंटर मार दूंगा। तो मेरे पास यूनिक नेम आ गए, यानी यूनिक नेम that means कि अगर अमित दो बार आ रहा है तो वो सिर्फ उसको एक बार काउंट करेगा ये फॉर्मूला। तो इसी तरह जो जैसे श्याम देखेंगे यहाँ भी है और यहाँ भी है, तो उसने एक ही बार श्याम को यहाँ काउंट किया था। तो यूनिक फार्मूला का काम है कि यूनिक वैल्यू को काउंट करना, चाहे टेक्स्ट हो चाहे वैल्यू, ठीक है। इतना काम हो गया। अब देखिए हम फॉर्मूला क्या यूज करते हैं। अभी आप ध्यान से समझिए, अभी मैं आपको समझा रहा हूँ, वीडियो को स्किप मत करिएगा, आगे और इसमें ट्रिक्स है, क्या ट्रिक्स है उसको ध्यान से समझिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आप जैसे जानेंगे काफ़ी आपको मज़ा आने वाला है दोस्तों। तो मैंने लिया इक्वल टू if, logic में क्या दूंगा, दिस इक्वल टू, ठीक है, दिस, ठीक है। तो ये क्या करेगा, जैसे अमित है, अमित देखा यहाँ तो ट्रू आ जाएगा, यहाँ देखा नहीं है फॉल्स आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा, फॉल्स फॉल्स, फिर यहाँ ट्रू आ जाएगा, ठीक है। तो जैसे ट्रू होता है हमें दे दो भैया ये तुम ये सारा, ठीक है। और फॉल्स होता है तो मैं ब्लैंक कर देता हूँ, डबल इन्वर्टेड कामा मैंने लगा दिया, ब्रैकेट बंद करके अब आपको कंट्रोल शिफ्ट के साथ इंटर प्रेस कर देना है, ठीक है। जैसे आप इंटर प्रेस करेंगे तो आपके सामने ये देखिए क्या है, लैपटॉप और एसी। आप यहाँ देखेंगे तो अमित देखिए लैपटॉप है और अमित का एसी है, तो ये आ चुका है, ठीक है। अब हमको इन दोनों को कंबाइंड करना है, तो उसके लिए एक फॉर्मूला होता है, टेक्स्ट ज्वाइन फंक्शन यूज करूँगा, इक्वल टू टेक्स्ट ज्वाइन, ठीक है। डेलीमीटर मैं कॉमा लूँगा, डबल इन्वर्टेड कामा में, मुझे कॉमा लेना है तो मैं कॉमा लूँगा क्योंकि नाम के बीच में मुझे कॉमा लगाना है। अगर आपको ऑब्लिक लगाना है तो आप यहाँ ऑब्लिक का सिंबल लिख सकते हैं, ठीक है। मैं कॉमा लिखूंगा, डबल इन्वर्टेड कामा में लिखिएगा दोस्तों, कॉमा लिखा है इग्नोर एम्प्टी, तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, ट्रू लिख दूंगा यहाँ, ट्रू, क्योंकि मुझे एम्प्टी को इग्नोर करना है, तो मैंने ट्रू लिख दिया, कॉमा टेक्स्ट वन। अब मैं इस रेंज को सिलेक्ट कर लूँगा जहाँ तक मेरा टेक्स्ट है, ब्रैकेट बंद किया और इंटर मार दिया। तो आप देखिए काम हो चुका है, लैपटॉप कॉमा एसी आ चुका है। अब मुझे क्या करना है, ये जो E2 से E7 मैंने रेंज लिया है यहाँ, मैं इस फॉर्मूले को, इफ वाले फॉर्मूले को जस्ट यहाँ डाल दूंगा। ये देखिए मैंने इसको कॉपी किया, ठीक है, और इस इसकी जगह मैंने इसको प्लेस कर दिया, बस कंट्रोल we मारा और कंट्रोल शिफ्ट के साथ इंटर मार दीजिए, तो आ चुका है लैपटॉप कॉमा एसी अमित के सामने। अब मैं इस फॉर्मूले को क्या करूँगा, सिंपली ड्रैग कर दूंगा। ड्रैग करने के लिए पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, इस रेंज को D two equal to B two B sixteen range को फ्रीज करना पड़ेगा। तो मैं इसको फ्रीज कर दिया मैंने। अब मैं इसको भी फ्रीज कर दूंगा, ठीक है।
एफ फोर दाब के मैं इसको फ्रीज कर दिया। अब इंटर मारेंगे हम, ठीक है, कंट्रोल शिफ्ट के साथ इंटर मारेंगे, ठीक है। उसके बाद इस फॉर्मूले को जस्ट हम ड्रैग कर देंगे यहाँ से यहाँ तक। तो आप देखेंगे, ये देखिए अमित के सामने लैपटॉप एसी आ चुका। आप यहाँ भी चेक करेंगे, देखिए अमित लैपटॉप है और अमित आपकी एसी है, ठीक है। इसी तरह ये देखिए राहुल का क्या है, एसी एसी, तो राहुल देखेंगे यहाँ भी एसी बेचा है राहुल ने और राहुल ने यहाँ भी एसी बेची है। तो इसी तरह आप देखेंगे श्याम डेस्कटॉप लैपटॉप, तो श्याम ने देखिए डेस्कटॉप और श्याम ने यहाँ भी लैपटॉप बेचा है, ये देखिए लैपटॉप। और बाकी मोहन ने सिर्फ वॉशिंग मशीन, अंकुर ने सिर्फ लैपटॉप, निकिता ने सिर्फ वॉशिंग मशीन, यानी बाकी सब एम्प्लॉय ने एक एक प्रोडक्ट बेचा है। तो ये डिटेल मेरे पास तुरंत आ गई। अगर आप इसमें ऑब्लिक भी करना चाहते हैं तो यहाँ डेलीमीटर में आप यहाँ ऑब्लिक दे देंगे, जैसे मैं यहाँ ऑब्लिक दे दूँगा तो अब अभी आप देखिए ऑब्लिक आ चुका है। अब मैं इसको क्या करूँगा, ड्रैग कर दूँगा, ठीक है। तो ये देखिए अब ऑब्लिक आ चुका है। तो है ना दोस्तों कमाल का फॉर्मूला। तुम अगर तो है ना दोस्तों कमाल का फॉर्मूला। तो मैंने आपको एक और प्रैक्टिस फाइल दी है, ये वाला। अब आप ये अब अब मैंने आपको एक और प्रैक्टिस फाइल दी है, इसमें मुझे क्या करना है, आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। ये अब मैंने आपको एक और अब मैंने आपको एक और प्रैक्टिस फाइल दी है, ये है। अब इसमें आपको अपने खुद से फॉर्मूला अप्लाई करना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ सबके नाम दिए गए हैं, नाम आपको लाना है यहाँ, और, और किन किन स्टूडेंट ने कौन कौन सी ट्रेनिंग ले ली है वो आपको खुद करना है। अगर आप कर ले रहे हैं खुद से तो अच्छी बात है, यानी आप सीख चुके हैं। अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं या आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ मैसेज कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आशा है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। जय हिंद।